नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आप सभी देख रहे हैं Job Alert Guru. आज हम आपको बताने वाले हैं pradhan mantri bima yojana के बारे में। pradhan mantri bima yojana में हम आपको बताएंगे प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना और प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना। इन दोनों बीमाओं का प्रीमियम है वो बढ़ा दिया गया है। पहले प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना का ईयरली जो प्रीमियम था वो 12 रुपये था, इसे बढ़ाकर 20 रुपये कर दिया गया। हाल ही में ये बदलाव किए गए हैं। साथ ही प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना का पहले जो साल का प्रीमियम था वो 330 रुपये था, जिसे अभी बढ़ाकर 436 रुपये कर दिए गए हैं। pradhan mantri jeevan jyoti bima yojana और प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना ये आज के समय में हर आदमी के बैंक अकाउंट से जुड़ी हुई है और जिसका सीधा असर आम आदमी की जेब पर पड़ने वाला है। जहां साथियों, pradhan mantri jeevan jyoti bima yojana का वार्षिक प्रीमियम पहले 330 रुपये था, जिसे बढ़ाकर 436 रुपये कर दिया गया। इस जीवन ज्योति बीमा योजना में 2 लाख रुपए तक का जीवन बीमा मिलता है, यानी कि जब भी किसी के साथ कोई अनहोनी हो जाती है, दुर्घटना हो जाती है, तो उनको 2 लाख रुपए मिलते हैं। pradhan mantri jeevan jyoti bima yojana के अंतर्गत समस्त बचत बैंक खाता धारक इस योजना में फॉर्म भरकर फायदा ले सकते हैं, जिनकी उम्र 18 से 50 वर्ष के बीच में है। और ये देश की सबसे कम प्रीमियम वाली बीमा योजना है। इस बीमा अवधि दी गई है 1 जून से लेकर 31 मई के बीच में। आपके अकाउंट में 436 रुपए होने चाहिए ताकि ये बीमा योजना एक्टिव रहे और आपके अकाउंट से प्रीमियम ऑटोमेटिक जमा हो सके। अब हम आपको बता दें प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, इस बीमा योजना में पहले 12 रुपए हर साल आपके अकाउंट से कटते थे, लेकिन अभी 20 रुपए हमारे अकाउंट से कटेंगे। इस प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना के अंतर्गत समस्त बचत बैंक खाता धारक इस योजना में अप्लाई कर सकते हैं और फायदा ले सकते हैं। इस योजना में जुड़ने के लिए 18 से 70 साल के बीच में आयु होनी चाहिए। बीमा में दुर्घटना जनित या फिर स्थायी विकलांग होने पर ही 2 लाख रुपए दिए जाते हैं। और इन दोनों बीमा की अवधि है वो वार्षिक है, 1 जून से लेकर 31 मई के बीच में जितना भी प्रीमियम है, चाहे वो 20 रुपए हो या फिर 436 रुपए हो, वो हमारे अकाउंट में होना जरूरी है, तभी ये ऑटो रिन्यूअल होगा, तभी इस बीमा योजना के अंतर्गत 2 लाख रुपए दिए जाते हैं। अब हम आपको डिटेल से बताते हैं कि ये प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना और प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना क्या है और इसमें किस तरह से फायदा मिलता है। pradhan mantri suraksha bima yojana केवल एक व्यक्ति के, चाहे कितने भी अकाउंट हो, एक ही अकाउंट पर यह योजना लागू होगी। जिनकी उम्र 18 से 70 साल के बीच में है वो इस योजना में जुड़ सकते हैं और प्रीमियम है वो हमारे खाते से ऑटोमेटिक कटेगा। योजना के अंतर्गत दुर्घटना मृतक होने पर और पूर्ण विकलांग के लिए जोखिम कवरेज 2 लाख रुपए तथा आंशिक विकलांग होने पर जोखिम कवरेज 1 लाख रुपए। खाताधारक के बैंक खाते से स्वतः आहरण सुविधा के जरिए एक किस्त में 12 रुपए से बढ़ाकर अभी 20 रुपए वार्षिक प्रीमियम कटौती किया जाएगा।
यह योजना सार्वजनिक क्षेत्र की साधारण बीमा कंपनियों या फिर किसी अन्य साधारण बीमा कंपनी द्वारा जो इस उद्देश्य के लिए बैंकों के साथ इन्हीं शर्तों पर आवश्यक अनुमोदन तथा सहमति से उत्पाद की पेशकश करने के इच्छुक हैं। प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना जब भी कोई नया अकाउंट ओपन करवाते हैं तो उस टाइम भी ये फॉर्म भरवा कर इस बीमा योजना को स्टार्ट किया जाता है और जिनके अकाउंट पर यह बीमा लागू होती है अब उनके खाते से 12 रुपए की जगह साल के 20 रुपए प्रीमियम जमा होगा। अब हम आपको बता दें प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, ये बीमा योजना क्या है, इसमें कौन जुड़ सकता है और कितने रुपए का बीमा दिया जाता है। pradhan mantri jeevan jyoti bima yojana के अंतर्गत 18 से 50 साल के बीच में कोई भी इस बीमा योजना में जुड़ सकता है। जब भी इस बीमा योजना में जुड़ जाते हैं तो उसके बाद में प्रीमियम ऑटोमेटिक बचत खाते से कटता रहता है। इस बीमा योजना के अंतर्गत 2 लाख रुपए तक का जीवन सुरक्षा बीमा दिया जाता है और इस बीमा योजना की जो अवधि है वो सालाना 1 जून से 31 मई तक है। समयावधि के लिए और नवीनीकरण के लिए इस योजना के तहत किसी भी कारणवश बीमाकृत व्यक्ति की मृत्यु के मामले में जोखिम सुरक्षा 2 लाख रुपए का है। यानी कि किसी के साथ अगर अनहोनी हो जाती है, मृत्यु हो जाती है 18 से लेकर 55 वर्ष के बीच में, तो उनको 2 लाख रुपए दिए जाते हैं, चाहे वो मृत्यु कैसे भी हो। और प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना की प्रीमियम राशि है वो प्रति वर्ष 330 रुपए से बढ़ाकर 436 रुपए कर दी गई है, जिसे अभिदाता के द्वारा दिए गए विकल्प के अनुसार बैंक खाते में एक किस्त में ही प्रत्येक वार्षिक सुरक्षा समावधि पर योजना के तहत 31 मई को या फिर इससे पहले ऑटो डेबिट किया जाएगा। ये योजना जीवन बीमा निगम या फिर अन्य सभी जीवन बीमाकर्ताओं द्वारा जो इस उद्देश्य के लिए बैंकों के साथ इन्हीं शर्तों पर आवश्यक अनुमोदन तथा सहमति के उत्पाद से पेश करने की इच्छुक है। और साथ ही अब हम आपको दिखाने वाले हैं सबसे पहले प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना का फॉर्म इस तरह का होता है। अगर आप भरना चाहते हैं तो इस फॉर्म को डाउनलोड करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से डाउनलोड करके भर सकते हैं। इसका प्रीमियम है वो साल का 20 रुपए और इस बीमा योजना के अंतर्गत 2 लाख रुपए केवल और केवल दुर्घटना या फिर स्थायी रूप से विकलांग होने पर 1 लाख रुपए दिए जाते हैं। और ये देश की अब तक की सबसे कम प्रीमियम वाली सुरक्षा बीमा योजना है। साथ ही अगर कोई भी प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना के अंतर्गत फॉर्म भरना चाहता है तो वो ये फॉर्म भरकर pradhan mantri jeevan jyoti bima yojana में जुड़ सकता है। pradhan mantri सुरक्षा बीमा योजना और प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना अपने नजदीक किसी भी बैंक या फिर पोस्ट ऑफिस में फॉर्म भरकर इस बीमा योजनाओं में जुड़ सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि दोनों में जुड़ना है तो दोनों में जुड़ सकते हैं, अगर आप चाहते हैं कि एक में जुड़ना है तो एक में भी जुड़ सकते हैं। और अगर कोई इन बीमा योजनाओं में शामिल नहीं होना चाहता है तो इसके लिए कोई अनिवार्य नहीं है कि बैंक खाता धारक सभी हैं वो इन बीमा योजनाओं में जुड़े। अगर इच्छुक हैं वही जुड़ सकते हैं। अब सवाल है कि किसी के साथ अगर अनहोनी हो जाती है, दुर्घटना हो जाती है या फिर मृत्यु हो जाती है तो क्लेम कैसे किया जाता है। साथियों यहाँ पर राज्य के अनुसार टोल फ्री नंबर दिए गए हैं और अलग अलग बैंकों के नाम भी दिए गए हैं। यहाँ पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं और अपनी कंप्लेन रजिस्टर करवा सकते हैं या फिर बीमा क्लेम है वो करवा सकते हैं, या फिर बीमा धारक का जिस भी बैंक में अकाउंट था, जिस बैंक के अकाउंट से प्रीमियम जमा होता था, वहां पर भी जाकर आप क्लेम करवा सकते हैं। तो ये तो था साथियों आज का हमारा वीडियो की प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना की प्रीमियम राशि 330 से 436 रुपए कर दिए गए। pradhan mantri suraksha bima yojana की प्रीमियम राशि 12 रुपए से बढ़ाकर 20 रुपए कर दिए गए। आज की जानकारी में बस इतना ही। क्या आपके पास भी मैसेज है, आप में कमेंट करके बताएं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद साथियों। Thanks for watching. आपका दिन शुभ हो।